बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं मुदस्सिर साही एडवोकेट और आप देख रहे हैं Legal Issues। आज जो लीगल इशू हम डिस्कस करेंगे वो ये है कि वरासत जो होती है ना, उसके अंदर एक बड़ा वसी एक टॉपिक है। इस पे हमारी थोड़ी सी कोशिश की हमने कि डिटेल्ड वीडियो बनाएं, चंद मिनट की थी वो भी, I think so कि 18-20 मिनट की थी, तो उसके अंदर भी सारा कुछ तो कवर नहीं हो सकता। एनी हो, आज का जो टॉपिक है वरासत से रिलेटेड है, एक टॉपिक उसके अंदर छोटा सा वो डिस्कस करेंगे। वो ये है कि बेटा फौत हो जाए, उसकी प्रॉपर्टी को डिस्ट्रीब्यूट करना है, तकसीम करना है, तो वो हम गौर करते हैं किस किस को जाएगी। जी वो उसकी बेवा को जाएगी, बच्चों को जाएगी, उसके वालिदैन को भी जाएगी। तो इस तरह का हम गौर व फिक्र करते हैं। अगर औरत फौत हो जाए, बेटी फौत हो जाए, तो बेटी का अगर कोई माल है, अगर कोई उसकी प्रॉपर्टी है, मिसाल के तौर पर कोई प्लॉट है बेटी के नाम पे या मकान, आम तौर पे होता नहीं ऐसे, लेकिन कभी कभार होता है। आम तौर पे क्यों नहीं होता? आम तौर पे इसलिए नहीं होता कि बेटी जब हम कहते हैं ना, तो बेटी मीन्स के छोटी बच्ची है, बेटी है जनाब, शादी से पहले पहले, तो हम कहते हैं ये बेटी। उसके बाद फिर स्टेटस थोड़ा सा, अब छोटी बच्ची है, अगर आपकी बेटी है तो उसके नाम पे क्यों कोई लगवाएगा प्रॉपर्टी और प्लॉट और मकान? बड़े कुछ वेल ऑफ लोग होंगे, बड़े अमीर ज़ादे, तो वो कहते हैं चलो दो चार प्लॉट इसके नाम लगवा देते हैं। नॉर्मली इतनी कैपेसिटी नहीं है हमारी, 99% अवाम जो है उनके पास तो इतने पैसे ही नहीं होते कि वो अपने बेटों के नाम भी लगवा सकें। वो क्या करते हैं, अगर किसी ने एक मकान बना लिया, घर बना लिया, कोई दुकान ले लिया, तो अपने नाम लगवाएगा, बच्चों के नाम क्यों लगवाएगा? बड़ा वेल ऑफ होगा, एक्स्ट्रा ही उसके पास जायदाद होगी, तो कुछ ना कुछ दूसरों के नाम भी लगवा देगा। नहीं लगता। फिर शोहर होता है, जब बच्ची की शादी हो जाए, शो-, शोहर भी कुछ थोड़ी बहुत प्रॉपर्टी अगर बाय करेगा, ख़रीदेगा, तो अपने नाम लगवाएगा, अपनी बीवी के नाम क्यों लगवाएगा? मोस्टली औरतों के नाम प्रॉपर्टीज़ कम होती हैं, कोई मजबूरी हो तो शायद लगवा दें, अदरवाइज़ नहीं होती, या वरासत में से बाद दफ़ा मिल जाती हैं बच्चियों को। एनी हो, किसी भी तरीके से मिले। शोहर अपनी बीवी को उसने कोई थोड़ी सी प्रॉपर्टी ले दी है, उसके माँ बाप ने ले दी थी, या कोई भी सिलसिला ऐसा हो गया, या औरत ने खुद अर्न करके वो प्रॉपर्टी बना ली, औरत की हो जाए डेथ, औरत की वरासत के अंदर शेयर किसको मिलेगा, कितना मिलेगा, ये आज का हमारा टॉपिक है। इस पे थोड़ी सी गुफ्तगू कर लेते हैं। देखिए, औरत और मर्द का बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं होता वरासत तकसीम करने में, देने में। जब ये फौत हो जाए तो इसका माल तकसीम करने में ये नहीं देखा जाएगा ये औरत है या मर्द है, इसकी प्रॉपर्टी कहाँ है। सेम उसी तरह जैसे मर्द की प्रॉपर्टी है तो वो डिस्ट्रीब्यूट होती है, उसी तरह औरत के बारे में भी देखा जाएगा। औरत है, उसकी डेथ हो गई है, देखा ये जाएगा कि इसके अब अगर मर्द फौत होता ना तो उसकी प्रॉपर्टी, ये जो मर्द व औरत हैं, यानी औरत का जो ससुर है उसको प्रॉपर्टी चली जानी थी, सास को चली जानी थी अगर इसका हस्बैंड की डेथ होती। अब औरत की खुद डेथ हो रही है ना, अब सास ससुर को नहीं जाएगी। अब इसकी प्रॉपर्टी का एक बटा छः हिस्सा किसको जाएगा? पीछे इसके मैके वालों को, यानी इसके पेरेंट्स को चला जाएगा एक बटा छः हिस्सा। बंदे की डेथ हो तो उसके पेरेंट्स को एक बटा छः हिस्सा चला जाता है जो बूढ़े वालदैन। औरत की डेथ हो तो इस औरत के वालदैन को जाता है एक बटा छः हिस्सा। बाकी जो माल है वो तकसीम होगा, शोहर का भी उसमें से हिस्सा निकलेगा। जिस तरह बेवा का एक बटा आठ हिस्सा निकलता है, उसी तरह यहाँ शोहर का जनाब कुछ ना कुछ हिस्सा निकलता है, एक बटा चार हिस्सा निकलता है। बाज़ दफ़ा आधा हिस्सा भी शोहर को मिलता है अगर औलाद ना हो तो। यानी हो शोहर को भी हिस्सा मिलेगा और एक बटा छः उसके पेरेंट्स को पीछे चला जाएगा। और अगर देखा जाएगा कि अगर औरत की औलाद है, बेटे बेटियाँ, तो फिर औरत के बेटे और बेटियाँ इनमें तकसीम कर दिया जाएगा सारा माल। वही रेशो रहेगी कि बेटे को डबल, बेटी को आधा। तो ये इस रेशो के साथ बच्चों में सारा माल तकसीम कर दिया जाएगा। लेकिन इससे पहले, ये सारे माल तकसीम करने से पहले, उस औरत को जो फौत हुई है उसके पेरेंट्स को देने से पहले, उसके शोहर को देने से पहले, उसके बच्चों में तकसीम करने से पहले ये देखा जाएगा कि औरत के ऊपर कोई कर्ज़ तो नहीं है, वो कर्ज़ अदा किया जाएगा। ये देखा जाएगा कि इस औरत ने कोई वसीयत तो नहीं की, वो वसीयत पूरी कर ली जाएगी। ये देखा जाएगा कि इसकी तजहीज़ व तकफ़ीन के लिए भी पैसे हैं या नहीं, अगर नहीं है तो वो उसका हक है कि उसकी प्रॉपर्टी में से लेके तजहीज़ व तकफ़ीन का इंतज़ाम किया जाए। तो इस तरह से ये प्रॉपर्टी तकसीम कर दी जाएगी। इसी तरह अगर औलाद ही नहीं है किसी औरत की और उसकी डेथ हो जाती है, फिर इसकी हाफ प्रॉपर्टी जो है शोहर को चली जाएगी, हाफ उसके पेरेंट्स को चली जाएगी। यानी पेरेंट्स का हक होता है। डिस्प्यूट उस वक्त अराइज होता है जब अर्न बंदा कर रहा होता है, कमा बंदा रहा होता है और अपनी बीवी के नाम पे कुछ प्रॉपर्टी लगा रहा है। बीवी के नाम पे प्रॉपर्टी लगाता है तो वो अब ये कमा रहा है, बीवी के नाम पे प्रॉपर्टी, बीवी की डेथ हो गई, अब ये शेयर देते हुए शरीयत ने देखे ये शेयर दिया है, आप और मैं कौन, आपने तो उसके नाम, बीवी के नाम पे लगा दी, आपने ही कमाया था, नाम लगवा दी, it means उसकी है। अब शरीयत ये कहती है कि बीवी की डेथ हुई है, अब इसमें से इसकी प्रॉपर्टीज में लाखों में बने, करोड़ों में बने, ये शेयर निकाल के उसके पेरेंट्स को भेजो, पीछे भेजना चाहिए, क्योंकि ये अल्लाह का हुक्म है। सूरत निसा अगर पढ़ें आप, उसकी आयत नंबर गालिबन ग्यारह बारह है, उसको उसका मुताला है, उसमें शेयर्स बताए गए हैं कि इसको कितना शेयर चला जाएगा। तो ये बाज़ दफ़ा हमने देखा है कि औरत की डेथ हो जाए तो आदमी कहता है जी डेथ हो गई है तो उसका प्लॉट या मकान है तो ये तो मेरा है, तो उससे मौत पड़ रही होती है, उसमें से शेयर जितने लाख जितने करोड़ बन रहा है, उसके बच्ची जो फौत हो गई, उसकी बीवी जो फौत हो गई है, उसके पेरेंट्स का जो शेयर बन रहा है ना, उसे देते हुए मौत पड़ रही होती। मैंने लिया था, मैंने बनाया था, भाई मैंने मैंने नहीं, जब दे दिया, जब उसके नाम लगा दिया तो उसका है, उसका है, तो जब उसकी डेथ हुई है उसका शेयर जाएगा पीछे, देना चाहिए। तो याद रखिए, औरत की जब डेथ होती है तो उसके पेरेंट्स को हिस्सा जाता है उसकी प्रॉपर्टी में से। बाज़ दफ़ा एक बटा छः जाता है और बाज़ दफ़ा आधी जायदाद चली जाती है उसके पेरेंट्स को, in case of death, in case of अगर उसकी औलाद नहीं है तो ज़्यादा शेयर फिर उसके पेरेंट्स को पीछे चला जाता है। शोहर को भी कुछ ना कुछ शेयर मिलता है जो उसका बनता हो। तो कोशिश फरमाया करें कि शरीयत के जो उसूल हैं, भाई बाज़ार हज़म नहीं होती बात, ये अजीब लगती है कि यार ये मेरी प्रॉपर्टी मैंने कमाया, मैंने मकान लिया और शेयर पीछे भेज दूँ, मेरी बीवी की डेथ हो गई है, मैं शेयर इसके माँ बाप को, how is it possible? अक्ल में बात बाज़ दफ़ा नहीं आ रही होती, लेकिन अल्लाह ताला का हुक्म है तो उसको ओबे करना है हमने। ना तो प्रॉपर्टी हमारी थी, ना अर्निंग हमारी थी, ना सेविंग हमारी थी, वो सब अल्लाह की अता है। बड़े बड़े इंटेलिजेंट लोगों को आपने देखा है गुर्बत और फाके से गुजर रहे होते हैं, बड़े बड़े आपने अनपढ़ किस्म के लोग देखे होते हैं, अल्लाह का बड़ा करम होता है, रेल फेल होती है उनके पास दौलत की। तो ये कभी भी नहीं कहना कि मेरा है, मेरा कुछ भी नहीं है, मैं मिट्टी का बना हुआ एक इंसान हूँ, दुनिया के अंदर आया हूँ तो मिट्टी के अंदर एक दिन मैंने तशरीफ़ ले जाना है, उसके अंदर यही मेरा ठिकाना है। तो चार दिन जो दुनिया के अंदर आए, कुछ मेरा मेरा ना किया करें, बल्कि अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं उसके मुताबिक चला चला करें, तो इंशाअल्लाह दुनिया भी बेहतर हो जाएगी, आखिरत भी बेहतर हो जाएगी। मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे साथ रहिए। Thank you very much.